नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित NauKri ZoNE में मैं एक बार फिर से आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों ये वीडियो जो है मैं आप लोगों के लिए बनाया हूं ताकि ये मदद कर सके कि आपको मोबाइल के द्वारा आंसर की कैसे डाउनलोड करना है और कैसे चेक करना है ALP TECHNICIAN के लिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इस स्टेप को फॉलो कीजिए। दोस्तों ये वीडियो यदि आपको हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों, ये आपका पहले आपका आरआरबी कोलकाता के जो है वेबसाइट पे जाना है या कोई भी जोन के वेबसाइट में जाना है और फिर आपको नीचे इसको स्लाइड करना है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है C E N one two thousand eighteen assistant loco pilot and various post of technicians. इसमें आपका है, यहाँ पर देखिए नोटिस यहाँ पर जो है शो कर रहा है। देखिए click here to view your question paper and answer, ठीक है, provisional correct answer key and to raise objection if any. इस पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर देखिए जो है आपका लिंक अवेलेबल होगा, ये बताया गया है। इसको आप नीचे स्लाइड कीजिएगा, यहाँ पर देखिए आपको कुछ शो करेगा। ये सही से नहीं दिखेगा क्योंकि आप मोबाइल में यूज़ कर रहे हैं। इसको सही से यूज़ करने के लिए यहाँ इस एरो में देखिए आपको जाना है। यहाँ पर, यहाँ पर जो आपका थ्री डॉटेड मेनू है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसको इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आएगा आपका एक डेस्कटॉप एक ऑप्शन आएगा। यहाँ पर देखिएगा आपका यहाँ पर लिखा है डेस्कटॉप साइट नाम का, ये देखिए इस पर आपको मार्क करना है। जैसे ही आप इस पर मार्क करते हैं तो ये वाला जो है देखिए ये सही से अब खुलने लगा। अब क्या करना है कि यहाँ पर नीचे लॉगिन टू राइज ऑब्जेक्शन में क्लिक करना है। इस पर आपका क्लिक करने के बाद एक टैब आएगा इस तरह से, ठीक है। इस टैब में आपका क्या करना है, यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका जो है डेट ऑफ बर्थ पासवर्ड के रूप में आपको पुट करना है। मैं आपको जो है पुट करके बताता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब दोस्तों क्या करना है, जैसे ही आप वहाँ पे सब कुछ रजिस्ट्रेशन नंबर अपना डेट ऑफ बर्थ पासवर्ड रूप में आपका जो है पुट करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह का शो करेगा। पहला टैब में आपका एग्जामिनेशन जो है इन्फॉर्मेशन शो करेगा। नीचे देखिए कैंडिडेट रिस्पॉन्स में शो करेगा। इस पर आपको क्या करना है कि कैंडिडेट रिस्पॉन्स में आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है नीचे to download your question paper for, ठीक है, assignment railway recruitment board of subject ALP technician, click here to generate. ये देखिए यहाँ पर बोल्ड लेटर में ब्लू कलर में लिखा हुआ है हेयर टू जनरेट। इस हेयर में आपको क्या करना है, क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद डाउनलोड दबाना है और डाउनलोड करने के बाद ये देखिए आपका आपके जो ब्राउज़र में ये डाउनलोड हो जाएगा। फिर इसको ओपन करना है।